तो बिरिलियंट नोलेज के यूटूब चानल में फिर से एक बार आपका स्वागत है आज की इस वीडियो में हम लोग प्रश्णावली तीन दस्वनलब तीन के प्रश्ण कर मांग तीन के तीन नंबर वाले प्रश्ण को यहां पे सौल्ब करेंगे तो प्रश्ण क्या है पहल यहां से यहां आपका एक समीकरन बनेगा इसको धियान रखेगा बाद में उसने तीन वल्ले तथा पांच गेंद सत्रे सो पचास में खडिय दी यहां से यहां पढरने पर आपको दूसरा समीकरन मिलेगा आगे बोला की परतेक बल्ले और परतेक गेंदका मुल ग्याद यानि हमें जो ग्याद करना होता है उसी को हम लोग X और Y मानते हैं हमें परतेग बल्ले के मुल्ले को ग्याद करना है तो इसको मान लेंगे परतेग बल्ले के मुल्ले को X मान लेते हैं और परतेक गेनके मुल्य को भी ग्याद करना है तो इसको हम लोग वाई माल लेते हैं और इसी बात को हम लोग सबसे पहले यहाँ पर लिख लेंगे कि माना की माना की परतेक मतलब परतेक का मतलब एक एक बल्ले का मुल्य का मतलब कीमत इसको माल लेंगे एक्स और परतेक क्या है परतेक गेंद का मुल्य इसको माल लेते हैं वाई अब यहाँ सिंपल सा लिख लेंगे परस्न अनुसार परस्न में जो भी कह रहा है उसके अनुसार हमें दो समीक रण मिलेगा सबसे पहले देखिए क्या बड़ा है साथ बल्ले छे गेंद तो बल्ले को क्या माने है एक्स और गेंद को क्या माने है यहाँ पर देखिए बल्ले को एक्स गेंद को वाई माने है तो साथ बल्ले तो क्या हो जाएगा साथ बल्ले तो साथ एक्स क्योंकि बल्ला बड़ाबर एक्स माने है Plus कडहेंगे 6 गिंद्ध है गिंद को हम लोग Y माने है तो कितना हो जागा Plus 6Y बढ़ावर कितना 3800 रूपिया यह समीकरहन यह हुआ अब दूसा समीकरहन को देखिए 3 बल्ला तो बल्ला को X माने है तो कितना हो जागा 3X प्लस उसके बाद क्या 5 गेंद को हम लोग क्या माने स्वाइव हो जाएगा बडाबर कितना दाम है उसका सत्रे सो्पचास D 김 इसको स्वह्मी करण दो इन दोनों स्वह्मी करनों को हम लोग स्थपरसपुनिज़ से हल करेंगे तो एक से और वाई का मान हमें मिल जाएगा तो देखे परतिस्था पर्विंती सहर करने के लिए क्या करेंगे समीकरन एक से हम लोग एकस के मान को निकाल लेंगे अब समीकरन एक से वाई के भी मान को निकाल सकते हैं तो एक से निकालना है तो यहाँ पर लिख लेंगे समीकरन इस तरफ 7X रह जाएगा इधर 3800 है 6Y को इस तरफ करेंगे तो माइनस 6Y और X बराबर हो जाएगा यहाँ पे है 3800 माइनस 6Y X के साथ 7 गुना के रूप में है इधर आके भाग लग जाएगा इसको समीकरण 3 मानेंगे अब यह जो X का मान है इसे हम समीकरण 2 में रखेंगे 2 में इसलिए क्योंकि यह जो X का मान है इसको हम लोग किस से निकाले हो समीकरण 1 से निकाले हो तो एक मेंने रखना है किस में रखना है 2 में दूसरे वाले में रखना है तो उसी बात को लिख लेंगे कि समीकरण 2 में X का मान रखने पर किसमे रखना है समीकरन दो तो पहले समीकरन दो को उतार लेते हैं ना समीकरन दो अपने पास देखिए यहाँ पर क्या है तीन एक्स पलस पांच वाई बराबर सत्रे सो पचास बराबर करेंगे X के जगे में यहां पे 3 है 3 लिखेंगे गुना करेंगे X का मान देखें शामी करें 3 में क्या है X का मान है 38 minus 6Y बटा करेंगे 7 ठीक है इसके बाद फिर क्या है plus 5Y तो कर लेंगे plus 5Y बड़ाबर में कितना है 750 अब आईए इसको आगे बढ़ाते हैं 3 को जब हम लोग 3800 से गुना करेंगे तो हो जाएगा 11400 minus 368 Y बटा में है 7 plus 5Y बड़ाबर 3750 अब इसको आगे बढ़ाते है अब यहां LCM में लेंगे जैके नीचे में 7 है तो केबल 7 का LCM 7 ही होगा अब यहां भी नीचे 7 है और यहां भी नीचे 7 है तो दोनों कटके समाब तो हो जाएगा उपर वाला जो है 11400 माइनस 18Y यह उतर जाएगा अब यहां 5Y के नीचे में कुछ भी नहीं है तो यह 7 से गुना हो जाएगा तो 7, 5, 6 35Y बड़ाबर में होगा 17, 50 अब यहां सिंपल सा क्या कीज़े कि उपर वाला जो है इसको जोर दीजिए यहां पर संख्या में कितना है 11,400 देखिए 35 से अठाड़े गटेगा पलस 17Y बड़े में है 7 बड़ाबर 17, 50 अब उपर वाला जो है से मुतर जाएगा 11,400 पलस 17Y और यह 7 जो है जाकर के 17, 50 से गुना हो जाएगा तो 7 गुना 17, 50 हो जाएगा 12,250 अब यहां देखिए 17Y बड़ाबर हो जाएगा इदर 12, 250 है 11,400 इस तरफ जाएगा तो माइनस हो जाएगा 11,400 17Y बड़ाबर देखिए 12,250 से 11,400 को घटाएंगे तो हमें मिल जाएगा 850 यहां कर जाएगा 17,1 कम 17,75,85 और 0 आकर के बैठ जाएगा यानि Y बड़ाबर एक को आगे में लिखा नहीं आता है तो Y बड़ाबर हो जाएगा कितना 50 अब इस Y के मान को हम लोग समीकरन 3 में रखेंगे ना तो X कमान परापता होगा तो उसी चीज़ को लिख देंगे कि Y कमान समीकरन किस में रखना है 3 में रखने पर सबसे परलों तो समीकरन 3 को उतार लेंगे समीकरन 3 को उपर देख लिए तो क्या है क्या है X बड़ाबर 3800-6Y बटे 7 3800-6Y बटे 7 यानि X बड़ाबर है 3800-6Y बटे में है 7 अब इसको solve कर दिए देखे 3800-6 गुना Y का मान है 50, 50 को यहां पर रख देंगे बटे में हो जाएगा 7 बड़ाबर करेंगे 3800-6 गुना 50 हो जाएगा 300 बटे में 7 3800-3 गटे गा तो हो जाएगा 3500 बटा में 7 यानि जब हम 3500 को 7 से भाग देंगे तो 75, 65 यानि 500 पराप्त होगा अब X और Y का मान पराप्त हो गया तो लिख लेंगे अत है परते बल्ले का मुल्ल को हमने X माना था और X का मान अभी भी देखे कितना पराप्त हुआ है 500 मुल्ल में रुपिया में होता है तो यहां पर रुपिया लिख दीजिए और परते एक गेंद का मुल्ल इसको क्या मने थे वाई और वाई का मन देखे कितना पराप्त हुआ है यहां पर देखे 50 तो वाई का मन कितना हो गया 50 रुपिया यही आपका हो जाएगा एंसर